हेलो एवरीवन, तो कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो चलिए आज हम इस लेक्चर में डिस्कस करना चाहते हैं imaginary root occurs in pairs. आपको जैसे टॉपिक से पता लग रहा होगा कि Imaginary Root जो है पेयर में एग्जिस्ट करते हैं। तो इसमें हम, हम बेसिकली एक, एक एन डिग्री की किसी इक्वेशन की बात करना चाहते हैं। अगर उसके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट है तो अगर सपोज हमारे पास ए प्लस आयोटा बी किसी इक्वेशन का कॉम्प्लेक्स रूट है तो इसका जो पेयर है, मीन्स इसके जो कंजुगेट पेयर हैं वो भी इसका एक रूट होगा। तो इसी के बारे में आज हम लोग डिस्कस करना चाह रहे हैं। लेकिन आपके मन में एक जेन्युइन सा डाउट आ रहा होगा कि ये जो है कॉम्प्लेक्स रूट अगर किसी इक्वेशन का है अगर हमारे पास, तो वो हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करेगा या कब पेयर में एग्जिस्ट करता है, किस इक्वेशन में अगर उसके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट है तो हम कह सकेंगे कि ये पेयर में एग्जिस्ट करता है। तो चलिए इसके, इसी क्वेश्चन का जवाब हमने, हमें अगले थ्योरम से मिलेगा। तो इस लेक्चर में बेसिकली हम एक थ्योरम की बात करेंगे, उसके प्रूफ को डिस्कस करेंगे और उस पर बेस्ड एक दो ऑब्जर्वेशंस देखेंगे। तो चलिए थ्योरम देखते हैं। तो हमारे पास एक थ्योरम है, if an algebraic equation, हमारा इक्वेशन कैसा होना चाहिए? अल्जेब्रिक होना चाहिए, मीन सारे उसके कोफिशिएंट्स क्या होना चाहिए? रियल होना चाहिए। Has a root a plus iota b, अगर उसके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट या Imaginary Root है तो कॉम्प्लेक्स रूट क्या है हमारे पास given? A plus iota b, okay. और सारे कोफिशिएंट्स मतलब, और इक्वेशन के सारे कोफिशिएंट्स क्या होने चाहिए? रियल। और ए और बी यहाँ पे भी क्या है? रियल है। और ये कॉम्प्लेक्स है तो it, it obvious है कि बी मेरा नॉन जीरो होना चाहिए। अगर बी जीरो हो गया तो ये कॉम-, ये प्योरली रियल हो जाएगा, इसलिए यहाँ पे क्या होना चाहिए? बी को नॉन जीरो होना पड़ेगा। और फिर इसके बाद अगर ये सारे कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो ये थ्योरम कहना चाहती है it has also the root a minus iota b. तो बेसिकली इस थ्योरम को हम स्टेप बाय स्टेप समझते हैं। तो हमारे पास पहले गिवन क्या है, एक अल्जेब्रिक इक्वेशन है, तो हम लोग मान लेते हैं कि एक अल्जेब्रिक इक्वेशन है, f x is equal to zero एक अल्जेब्रिक इक्वेशन है और इसके सारे कोफिशिएंट्स हमें गिवन क्या है, रियल नंबर्स हैं। मीन्स अगर हम इक्वेशन के फॉर्म को लिखें एन डिग्री की इक्वेशन को, तो f x is equal to a naught x n plus a one x n minus one plus dot dot a n minus one x plus a n is equal to zero. ये हमारे पास एक एन डिग्री के अल्जेब्रिक इक्वेशंस हैं, इसकी डिग्री आप देख पा रहे हैं एन है। और इसके जो बोल रहा है कि सारे कोफिशिएंट्स, मतलब इसके कोफिशिएंट्स क्या है, a naught, a one, a n minus one, a n, ये सारे क्या होने चाहिए, रियल नंबर्स होने चाहिए। यानी फॉर ऑल ए आईज जो है, for all a i's belongs to real number. यहाँ जो कैपिटल आर है ये रियल नंबर को डिनोट कर रहा है। अब ये कह रहा है कि अगर इसके पास एक रूट्स होता है, अब एक ऑब्वियस सी बात है, ये अगर एक इक्वेशन है तो इसके पास रूट्स होंगे, तो वो रूट्स कैसे होने चाहिए, अगर alpha is equal to a plus iota b इसका एक कॉम्प्लेक्स रूट है, अगर इसके सारे कोफिशिएंट्स रियल हैं और और इसका एक रूट्स कॉम्प्लेक्स है और बी मेरा एक नॉन जीरो है। तो ये थ्योरम हमें कहना चाह रही है कि इसका जो अल्फा का जो कंजुगेट होगा, अल्फा बार, अल्फा बार जो होगा ए माइनस आयोटा बी भी इसका एक रूट होगा। तो ये थ्योरम कहना चाह रही है। तो चलिए हम इसको स्टेप बाय स्टेप अब इसका प्रूफ देखते हैं कि क्या ये ये जो हम बात कह रहे हैं ये सही है भी या नहीं है। तो चलिए हम इसका प्रूफ करते हैं, क्योंकि मैथ में जो है कह देने से बात नहीं बनती है, उसके प्रूफ करके भी हमें कन्विंस करना पड़ता है। तो चलिए हम इसके प्रूफ की बात डिस्कस करते हैं। अगर हमें इसकी प्रूफ की बात करें तो हमें हमारे पास गिवन क्या है, हमारे पास गिवन है कि एन डिग्री की एक इक्वेशन है। तो हमारे पास गिवन क्या है, गिवन लिख लेते हैं सबसे पहले हम लोग। गिवन है f x is equal to zero, एक एन डिग्री की इक्वेशन है, या इसको हम जनरल फॉर्म में लिख लेते हैं, that is f x is equal to a naught x raised power n a one x raised power n minus one a n minus one x plus a n is equal to zero. एक एन डिग्री की इक्वेशन है। इसके सारे कोफिशिएंट्स क्या है, रियल है। पहला तो हमारे पास एक ये गिवन है और दूसरा हमारे पास क्या गिवन है, सारे कोफिशिएंट, यानी for all a i's, a i's belongs to real number. और तीसरा क्या गिवन है हमारे पास कि इसके पास एक alpha is equal to a plus iota b, इसका एक रूट है, इज ए रूट, इसको वन मान लेते हैं अगर हम, तो रूट ऑफ एफ एक्स है। तो हमें शो करना है, हमें क्या शो करना है अब, अब इसका जो कंजुगेट होगा वो भी इसका एक रूट होगा। तो चलिए, तो हमें टू शो क्या करना है, टू शो करना है हमें अल्फा बार, that is हम इसको ने, नेम, इसका नाम लिख लिख देते हैं, सपोज हमने बीटा नाम रख दिया अल्फा बार को, a minus iota b is a root of f x. तो हमें बेसिकली क्या शो करना है, ए माइनस आयोटा बी इसका एक रूट हो। तो हम इसके प्रूफ को ओवरव्यू को जानते हैं कि हम हम जो प्रूफ करने जा रहे हैं वो हम लोग प्रोसीड किस तरह करेंगे। तो चलिए हम लोग <clears throat> देखते हैं। तो सबसे पहले हमें शो क्या करना है, इसका एक रूट शो करना है। तो हम इसके लिए क्या करेंगे, एक फंक्शन को कंस्ट्रक्ट कर लेंगे। तो हमें पता होता है कि अगर हम साइड में बात करें इसको प्रूफ को, प्रूफ की प्रोसीडिंग को हम करेंगे कैसे, तो हम देखते हैं। जैसे हम क्या करेंगे, हम एक, एक फंक्शन मान लेंगे h x, x minus alpha into x minus beta. अब बेसिकली इसके प्रूफ में हम लोग जो मोस्ट जनरल जो ज़्यादा मेजर पोर्शन यूज होगा इसमें डिवीजन एल्गोरिदम का यूज होगा, जो आपने पिछली पहले क्लास में आपने या इससे पीछे जो अपने स्टैंडर्ड में पढ़ा है उसमें आपने पढ़ रखा है, तो डिवीजन एल्गोरिदम का यूज होगा। तो हम क्या करेंगे, एक फंक्शन को कंस्ट्रक्ट करेंगे x minus alpha x minus beta. अब हम इसको क्या करेंगे, एच एक्स से एफ एक्स को डिवाइड कर देंगे, एफ एक्स को डिवाइड कर देंगे एच एक्स से, तो हमारे पास क्या आना चाहिए, तो हमें शो क्या करना है, तो जब डिवीजन एल्गोरिथम यूज करेंगे तो एक हमें क्वोशेंट मिलेगा और एक रिमाइंडर मिलेगा। तो अगर हम डिवीजन एल्गोरिथम का यूज करेंगे तो एफ एक्स को कुछ हम इस तरह का लिख पाएंगे, h x into q x plus r x. अब हमें यहाँ पे क्या शो करना होगा कि हम इसके रिमाइंडर को क्या कर दें, जीरो शो कर दें। मीन्स हम क्या कर दें, इस वाले फंक्शन को x minus alpha into x minus beta को एफ एक्स का फैक्टर शो कर दे। अगर हम फैक्टर शो कर पाएंगे तो हमें पता है कि अल्फा तो रूट हो, रूट है, इसका मतलब ये तो फैक्टर है ही। अगर हम x माइनस बीटा को फैक्टर शो कर दे तो x इक्वल टू बीटा इसका एक रूट हो जाएगा। तो आई होप आपको ओवरव्यू समझ में आ गया होगा कि हम प्रूफ कैसे करने जा रहे हैं। तो चलिए अब इसका मोस्ट डिटेल प्रूफ करते हैं। तो, तो हम इसमें बेसिकली क्या करेंगे, हम एक फंक्शन को कंसीडर करेंगे। तो हम लोग सपोज हमने सपोज सपोज हमने एच एक्स मान लिया एक फंक्शन, क्या माना एक्स, इसमें हमने रूट्स को दोनों को माइनस कर दिया, अल्फा एक रूट गिवन था हमारे पास और हमने बीटा को हमें रूट शो करना है। तो चलिए हम इसने एक फंक्शन को कंस्ट्रक्ट कर लिया एक्स माइनस बीटा। अब हम इसको अगर और, और डिटेल में जाए तो अल्फा की वैल्यू क्या है हमारे पास, x minus a, a minus iota b. जब इसको माइनस करेंगे तो ये आएगा हमारे पास x minus a plus iota b आ जाएगा। जब हम इसको और, और जब कैलकुलेट करेंगे तो ये आ जाएगा हमारा x माइनस ए का होल स्क्वायर प्लस बी का होल स्क्वायर। जब आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये आएगा, हमने डायरेक्ट लिख दिया, आप इसे करके देखना। अब, अब हम क्या करेंगे, with the help of division algorithm हम इसको एफ एक्स से डिवाइड कर देंगे, मतलब एफ एक्स को एच एक्स से डिवाइड करेंगे। तो हम क्या करेंगे, now divide f x by h x. तो हमें पता है जब हम किसी भी या, या किसी फंक्शन को दूसरे फंक्शन से डिवाइड करते हैं तो हमें एक क्वोशेंट फंक्शन मिलता है और एक रिमाइंडर फंक्शन मिलता है। तो in view of division algorithm तो हमें क्या पता चलेगा, तो देयर एग्जिस्ट क्या मिलेगा हमें, क्यू एक्स मिलेगा, q x be quotient Q U O T and r x be remainder.
रिमाइंडर हमें मिलेगा। अब हम डिवीजन एल्गोरिथम से हम एफ एक्स को क्या लिख पाएंगे, जब हम एच एक्स से डिवाइड करेंगे, तो in view of division algorithm F x को हम किस तरह लिख पाएंगे, F x is equal to Q x. अब हमें पता है कि जब हम किसी नंबर को डिवाइड करते हैं, सपोज हमने क्या किया कि एफ एक्स को हमने किससे डिवाइड किया, एच एक्स से डिवाइड किया। एच एक्स मेरा डिवीजर है और क्यू एक्स हमारा एक क्यूसेंट आ जाएगा, आर एक्स रिमाइंडर आ जाएगा। तो हमें पता है with the help of division algorithm F x को हम किस तरह एक्सप्रेस कर पाते हैं, F x is equal to इन दोनों का product H x into Q x, divisor into quotient, यानी H x into Q x plus R x. तो हम इसको इस, इस फॉर्म में लिख पाएंगे with the help of division algorithm. तो वही हम यहाँ पे करने जा रहे हैं with the help of division algorithm. क्या हो जाएगा, Q x into H x plus R x. अब हमें पे यहाँ, यहाँ अब हमें शो क्या करना है, प्रूफ को तो हम आगे ले जा रहे हैं, लेकिन हमें माइंड में क्या चीज़ रखनी है कि हमें आर एक्स को क्या शो कर देना है, जीरो शो कर देना है, ताकि हमारा जो एच एक्स हो जाए ये कंप्लीटली एफ एक्स का फैक्टर हो जाए। अगर ये फैक्टर हो जाता है तो हमारा प्रूफ वी आर डन। तो हमें बेसिकली वही करना है कि एच एक्स को हमें फैक्टर शो करना है। तो हम क्या करेंगे, अब आगे रिमाइंडर को यहाँ लिख देता हूँ, बी रिमाइंडर। अब हमें शो क्या करना है, सारे के सारे के वैल्यू पुट करके देख लेते हैं। अब ये क्या है, इज इक्वल टू जीरो। अब हमें अब हम एफ एक्स को किस तरह लिख पाएंगे, अब हमारे पास एच एक्स गिवन है तो एच एक्स की वैल्यू रिप्लेस कर देते हैं, Q x into H x. तो एच एक्स क्या है हमारा, x minus a plus b square plus R x. अब यहाँ से आप एक चीज़ देखिए कि एफ एक्स की डिग्री क्या थी, since degree of F x जो थी हमारे पास F x is equal to N थी हमारे पास। और हमें डिवीजन एल्गोरिदम से क्या पता चलता है कि जो, जो हमारी जो डिवीजर की जो डिग्री होती है वो ऑलवेज जो है बड़ी होती है क्वेश्चन की डिग्री से, यानी, यानी रिमाइंडर की डिग्री जो होती है ऑलवेज छोटी होती है क्वेश्चन की डिग्री से, यानी since degree of R x is always less than degree of H x. H x की डिग्री क्या है, अब एच एक्स की डिग्री क्या है, एक्स की हाईएस्ट पावर क्या है, टू है, तो इसकी डिग्री क्या है, टू है। इट मीन्स यहाँ से क्या आ गया, डिग्री ऑफ आर एक्स जो होगा एटमोस्ट वन होगा, is equal to one, अधिक से अधिक क्या होगा, वन होगा या जीरो भी हो सकता है। तो हमने वन लेके चल रहा हूं मैं यहाँ पे। तो degree of R x one आ गया। यहाँ से क्या आ गया कि आर एक्स का फॉर्म क्या होगा हमारे पास, तो आर एक्स का जो फॉर्म आएगा हमारा जनरल फॉर्म, तो आर एक्स का फॉर्म क्या आएगा हमारा यहाँ से वन डिग्री की इक्वेशन आएगी। तो वन डिग्री की इक्वेशन को क्या बोलते हैं हम लोग, लीनियर इक्वेशन। तो लीनियर इक्वेशन के फॉर्म आपको पता है, ये हम इसको इस फॉर्म में लिख पाएंगे R x plus S, where R और एस क्या है हमारे रियल नंबर्स हैं। ओके, अब हमने आर एक्स को इस तरह लिख लिया, तो हम, हम बेसिकली क्या करेंगे, आर एक्स की वैल्यू को हम यहाँ पे रिप्लेस कर देंगे। तो एफ एक्स को फिर हम क्या लिखेंगे, हम यहाँ से f x is equal to q x into x minus a का sorry whole square plus b का होल स्क्वायर। आर एक्स क्या आ गया, R x plus S, where R और एस क्या है हमारे रियल नंबर है और एक्स क्या है हमारा वेरिएबल है। अब हम इसको क्या करेंगे, अब हमारे पास गिवन क्या था, x equal to a plus iota b, इसका एक रूट है। तो चलिए हम इसको पुट करते हैं इक्वेशन में। अब हमें पता है जब भी हम इक्वेशन में उसके रूट्स को पुट करते हैं तो वो इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है। तो जब इन पार्टिकुलर पार्टिकुलर हम क्या x की वैल्यू रख रहे हैं, a प्लस आयोटा बी से रिप्लेस कर दे रहे हैं क्योंकि हमारे पास ये गिवन रूट है। तो देन एफ एक्स का फॉर्म क्या आ जाएगा हमारे पास, क्यू एक्स इंटू एक्स की वैल्यू हम पुट कर रहे हैं। अब इसको रहने देते हैं यहीं पे क्योंकि ये बाद में जब हम कैंसिल ये जब हम इसकी वैल्यू पुट करेंगे तो ये सारा कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हम चलिए करके देखते हैं, a plus iota b x की वैल्यू रख दिया हमने, माइनस ए का होल स्क्वायर प्लस बी का whole square plus r into a plus iota b plus s. अब यहाँ से आप जब देख पा रहे होंगे, जब हम इसको कैलकुलेट करेंगे a plus iota b minus a, तो minus a plus a cancel out हो गया। आयोटा बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा, आयोटा का होल स्क्वायर होता है माइनस वन, अब बी का होल स्क्वायर हो जाएगा माइनस बी का whole square, minus b square plus b square, तो दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा, यानी पूरा कैंसिल आउट हो गया, क्या हो गया मेरा टर्म, ये जीरो बन गया, यानी ये पूरा term zero into q x, तो ये क्या हो गया हमारा जीरो आ गया, zero plus r into a plus iota b plus s. अब हमें पता था जब हम जब हम किसी भी रूट्स को उसके इक्वेशन में पुट करते हैं तो वो इक्वेशन को सेटिस्फाई करता है, इट इट मीन्स इतना इज इक्वल टू जीरो। तो यहाँ से क्या मिला हमें, इतना इज इक्वल टू जीरो। तो अब जब हम इसको फर्दर का कैलकुलेट करेंगे तो क्या आएगा हमारा, क्या आया था हमारा आर इंटू एक मिनट, क्या था हमारा term, r into a plus iota b, R into A plus iota B plus S is is equal to zero. अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको मल्टीप्लाई करके फैक्टर आउट कर लेंगे, R A plus iota R B plus S is equal to zero. अब यहाँ से हम क्या करेंगे, रियल को रियल रियल पार्ट को एक साथ एक साथ ग्रुप में लिख देंगे और इमेजिनरी को अलग, अलग कर लेंगे। तो यहाँ से it implies that R A plus S plus iota R B. अब हम क्या करेंगे, कोफिशिएंट्स को, अब ये जीरो है, it means क्या है, जीरो है, यानी ये, ये मेरा जीरो नंबर है, तो जीरो को हम किस तरह लिख पाएंगे, जीरो प्लस आयोटा जीरो। अब हम रियल को रियल के साथ कंपेयर कर देंगे, इमेजिनरी को इमेजिनरी के साथ कंपेयर कर देंगे। तो जब हम कंपेयर करेंगे तो हमारे पास then we get on comparing on comparing real and imaginary part, real and imaginary part, then we get we get हमें क्या मिलेगा, R A plus S is equal to zero, R A plus S is equal to zero and R B is equal to zero, क्योंकि ये पूरा रियल पार्ट यहाँ पे क्या है जीरो, इमेजिनरी पार्ट क्या है जीरो, तो हमने जीरो को जीरो से कंपेयर कर दिया। अब एक चीज आपने गौर करा होगा, हमने थ्योरम में ही हमारा गिवन था कि अगर x equal to A plus iota B उसका रूट है, अब वो भी कैसे रूट है, कॉम्प्लेक्स रूट है, it means b को नॉन जीरो होना पड़ेगा। अगर b zero हो गया तो वो पूरा प्योरली रियल हो जाएगा, it means हमारा b non zero होना ही होगा। तो यहाँ से क्या है, b हमारा सिंस नॉन जीरो है, तो ये क्या फोर्स कर रहा है फ्रेंड्स हमारे पास कि r must be zero, r is equal to zero. अब हम पहले क्वेश्चन में देखें तो यहाँ भी r है हमारे पास, तो r zero हो गया, it means zero into a zero plus s is equal to zero, it means s equal to zero. तो यहाँ से हम क्या फाइंड आउट कर पा रहे हैं कि जो हमारा रिमाइंडर था, सिंस हमारा रिमाइंडर क्या था, r x is equal to R x plus S हमने माना था। अब यहाँ से हमने क्या फाइंड आउट कर लिया, एस भी जीरो हो गया, आर भी जीरो हो गया, it means remainder R x is equal to zero. अब यहाँ से हमने रिमाइंडर को जीरो प्रूव कर लिया, यानी हमारा काम मोस्टली खत्म हो गया। तो हम with the help of division algorithm हमने क्या बताया था, यहाँ पे हमें क्या शो करना था कि हमने यहाँ पे आर एक्स को आर एक्स को जीरो प्रूव कर लिया, हमने जीरो प्रूव ये प्रूव कर लिया, it means H x हमारा एक फैक्टर हो गया, एच एक्स फैक्टर हो गया। तब इसकी हेल्प से हम बता पाएंगे कि ये जो है अब एच एक्स फैक्टर हो गया, means x minus alpha into x minus beta. अब it means x minus alpha भी फैक्टर है, एक्स माइनस बीटा भी सेपरेट आउट फैक्टर है। अब यहां से जब ये फैक्टर हो गया means x equal to beta उसका एक रूट हो जाएगा बाय the factor theorem. ये हमने हमने तो पहले पढ़ा ही है फैक्टर थ्योरम के बारे में, तो उसी का यूज करके हम इसको इजिली प्रूव कर पाएंगे। तो यहाँ से क्या आ गया, तो हमने एफ एक्स को क्या लिख पाया हम लोग, f x is equal to h x into q x. अब it implies that h x is a factor of f x, ये एफ एक्स का फैक्टर हो गया, एफ एक्स का फैक्टर हो गया, it means x minus alpha into x minus beta is a factor. ये फैक्टर प्रूव कर लिया। It implies that x minus beta is a factor, क्योंकि ये दोनों प्रोडक्ट में है तो सेपरेट आउट भी जो दोनों को सेपरेट करेंगे तो उन दोनों सेपरेट टर्म भी क्या होगा, एफ एक्स का फैक्टर होगा। It means x minus beta is a factor of f x. तो अब हमें फैक्टर थ्योरम से पता है कि क्या x equal to beta is a root of f x. तो हमने यहां से क्या प्रूव कर लिया फ्रेंड कि अगर हमारे पास एफ एक्स एक, एक अलजेब्राइक इक्वेशन है जिसके सारे कोफिशिएंट्स रियल हैं और क्या, और हमारे पास अल्फा इज इक्वल टू एक कॉम्प्लेक्स रूट है a plus iota b, then हम ये कह पा रहे हैं इस with the help of this theorem कि इसका जो कंजुगेट होगा अल्फा बार, ये भी इसका एक रूट होगा। I hope आपको ये थ्योरम अच्छे से समझ आया होगा, इसलिए अपने कॉन्सेप्ट को आप सीख पा रहे होंगे। तो अब चलिए इस पे बेस्ड हम एक, एक दो ऑब्जर्वेशंस देखते हैं। तो हमने इसमें प्रूव क्या करा आपको बता दिया कि हमारे पास एक अलजेब्राइक इक्वेशन था, हमने वही लिखा एफ एक्स को अलजेब्राइक इक्वेशन था, सारे कोफिशिएंट्स रियल थे उसके। अगर उसके पास एक कॉम्प्लेक्स या Imaginary Root है तो उसका जो कंजुगेट होगा वो भी उसका एक रूट होगा। तो हमने जो लेक्चर के स्टार्टिंग में आपसे क्वेश्चन पूछा था कि Imaginary Root हमेशा पेयर में एग्जिस्ट करते हैं, तो आपको पता चल गया कि हमेशा पेयर में एग्जिस्ट नहीं करते हैं, उसके लिए सर्टेन कंडीशन को, इक्वेशन को सेटिस्फाई करना होगा। वो कंडीशन क्या था कि सारे कोएफिशिएंट्स क्या होने चाहिए, रियल होने चाहिए, और बेसिकली वो जो इक्वेशन होना चाहिए वो एक अलजेब्राइक इक्वेशन होना चाहिए और बशर्ते उसके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट होना चाहिए। Then हम कह पाएंगे कि जो Imaginary Root है मीन्स उसका जो कंजुगेट होगा वो भी उसका एक रूट होगा। अब एक जनरल सा ऑब्जर्वेशन है इस पे बेस्ड, तो चलिए हम लोग देखते हैं वो है क्या। अब हमने देखा कि O B S E R observation, हमने देखा एफ एक्स कोई भी एक हमारे पास एक अलजेब्राइक इक्वेशन है, उसके सारे coefficients a I is real number हैं, then alpha अगर उसका एक रूट है तो अल्फा बार भी, ये क्या है, कॉम्प्लेक्स नंबर है, belongs to complex number. C जो है बोल्ड सी, ये डिनोट कर रहा है कॉम्प्लेक्स नंबर को। अगर ये कंडीशन को सेटिस्फाई करता है तो कोई भी उसका कॉम्प्लेक्स रूट होगा वो पेयर में एग्जिस्ट करेगा। अगर इस कॉम्प्लेक्स रूट की मल्टीप्लिसिटी एम हो जाए, इसका कहने का मतलब क्या है, मल्टीप्लिसिटी एम, अगर इसके पास जैसे हम लोग लिखते हैं ना कि जैसे हमने ये लिखा है x square minus two Two x plus one is equal to zero, तो x माइनस वन का whole square equal to zero, x equal to one और वन इसका रूट है। देखो इसकी डिग्री क्या है, एक्स स्क्वायर की, इसकी डिग्री टू है, इट मीन्स इसके बाद दो रूट होंगे और दोनों रूट सेम है। मीन्स एक्स जो है x equal to x, x equal to one जो है इसका एक रूट है ऑफ मल्टीप्लिसिटी टू, यानी टू टाइम्स इसका जो है वन इसका रूट है। उसी तरह हम इसमें बात करना चाह रहे हैं कि अगर हमारे पास अल्फा एक रूट है ऑफ मल्टीप्लिसिटी एम, जैसे यहाँ पे टू था, यहाँ पे अगर एम हो जाए मल्टीप्लिसिटी, तो हर एक के लिए हमें पता है कि अल्फा कंजुगेट एग्जिस्ट करेगा क्योंकि उसके सारे कोफिशिएंट्स रियल है और उसके पास एक और उसके पास एक कॉम्प्लेक्स रूट है। तो हम इससे ये कह पा रहे हैं कि अगर अल्फा, अल्फा की मल्टीप्लिसिटी m है, means alpha raised power m जो है ये डिवाइड कर रहा है x minus alpha raised power m जो है ये डिवाइड कर रहा है एफ एक्स को। ये तो अगर अल्फा रूट है तो x माइनस अल्फा उसका एक फैक्टर होगा। जब ये डिवाइड कर रहा है तो it means x minus alpha bar जो होगा ये भी फैक्टर हो जाएगा कितने, m times, mean multiplicity m। तो अगर हम इसको लिखना होगा तो हम कैसे लिखेंगे, अल्फा की अगर अल्फा रूट है कितने टाइम्स, एम टाइम्स, तो in it implies that alpha bar जो इसका रूट होगा वो भी कितने टाइम्स एग्जिस्ट करेगा, एम टाइम्स। आई होप आपको ये ऑब्जर्वेशन अच्छे से समझ में आया होगा। अगर अल्फा की मल्टीप्लिसिटी टू है तो अल्फा बार की भी मल्टीप्लिसिटी कितनी होगी, टू होगी। उसी तरह अल्फा की मल्टीप्लिसिटी अगर एम है as in the term of roots, तो अल्फा बार भी जो होगा रूट होगा कितने time, m time. I hope आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आई होगी। अगले लेक्चर में हम इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस देखेंगे। तब अगर इस तरह के आपको कॉन्सेप्ट आपको समझ आ रहा है, वीडियो पसंद आ रही है, तो आप हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। अगर कोई डाउट हो तो आप आपके लिए comment सेक्शन में हमें, हमें comment करें। Thank you for watching.